रहा है हमले पर अमेरिकी सांसद बीचो है वो काफी भढ़के हुए नजर आए और उन्होंने अपील की कि सीधा अमेरिका को भी अब इसमें हस्तक शेफ कर देना चाहिए क्योंकि लगातार जो है पहले मंदरों को टार्गेट किया गया मंदरों पर हमला किया गया उसके बाद हिंदू के इलाकों में घुसकर उनके घरों को जलाया गया उनके घरों को नुक्सान पहुंचाया गया और कई हिंदू को मौत के खाल भी उतारा गया और लगातार दंगायों पर सक्त कारवाई कि अब हिंदू जो हमांग कर रहे हैं हिंदू का कहना कि उन तक कोई भी मदद पहुंच नहीं पा रही है इसको लेकर माहुल काफी वहाँ पर खराब हो रखा है अलाकि नए प्रधान मंत्री बन चुके हैं उम्मीद यह जिताई जा रही थी कि नए प्रधान मंत्री यूनिस के शपत लेने के बाद बांगलादेश में हिंसा रुक जाएगी श्रीव ने कहा है कि बांगलादेश में हिंसा रोका जाए बयार में कहाइगा है कि सयूंक्त राष्ट के च्ट के कि भी ऐधी हिंसा के खिलादेश में हिंदो पर हमले पर बढ़ के व हैं अमेरी शांसद को भान के एद हो रहे हैं। जिस तरीके से बांगलादेश में हिंदू अपर अत्याचार हो रहा है उस तरह अब अमेरिका को सीधा हस्तक शेप करना चाहिए तो लगातार इसको लेकर अब प्रोटेस्ट भी हो रहे हैं धाका में सुरक्षा की मांग को लेकर हजारों हिंदू का प्रदर्शन भी चल रहा है 17 करोड के अबादि में हिंदू करीब 8 परतिशत हैं यानि कि 1 करोड 35 लाग वहाँ पर हिंदू है जिन पर अत्याचार चल रहा है बांगलादेश अब भी सुलग रहा है अलपसंख्या खिंदवों परत्याचार को रहे हैं 1971 में बांगलादेश बनने के बाद वहां भुकमरी थी और उस भुकमरी के दोर में इसकोन संस्ताने धाई मिलियन डॉलर चुटा कर बांगलादेश के लोगों को महिने तक मुफ्त ख हां बांगलादेश के चीफ चस्टिस ने भी स्टिफा दे रहा है कि हैने को वहां अंत्रिम सिरकार बन गई है लेकिन डॉप और आदेश दंगायों के ही चल रहे हैं पांगलादेश जल रहा है, सुलग रहा है, धिन्दों पर हमले हो रहे हैं, मंदिर जलाई जा रहे हैं, हिन्सा के मद में अंधे हो चुके बांगलादेश के तथा कथित परदर्शनकारी मंदिरों को जला रहे हैं, तोल फोल कर रहे हैं, दंगाईयों ने बांगलादेश के इसकौन मंदिर को भी फोक दिया, यह वही इसकौन है, जिसने बांगलादेश निर्मान के बाद भूक से म बांगलादेशों की मदद की लिए सैख्णों करून उपए खर्च किये थी भूखे मर्ते बांगलादेशों को मुफ्त खाना खिलाया था लेकिन हिंसक भीड ने उसी स्कॉन मंदिल को ही जला डाला, तबाह कर डाला जब मंगलादेश 1971 में अजाद हुआ था ना तो आरती करूप से बहुत बुरी हालत थी लोग भूग से बिलबला रहे थे, बहुत अस्त परिस्तितियां थी तो उस वक्त जो एसकॉन के फाउंडर है हमारे शिला परुपाजी उन्होंने 2.5 मिलियन डॉलर रेस करे थे आप सोचें 50 साल पहले 2.5 मिलियन डॉलर बहुत बड़ी बात है और यहाँ पर वो कम्यूनिटी है जिनको जब सबसे ज़्यादा जुरुत थी उस वक्त उनकी हेल्प की गई, इतने बड़े स्केल पर उनकी हेल्प की गई चरम पर परदर्शन कारियों के नाप पर गुंडा गर्दी हो रही है